खेत में अक्सर हल लगाते टाइम क्या हो जाता है, हल निकल जाता है। तो ये देख लो पूरे हल के अलग अलग पार्ट हो गए। तो कुछ लोग ऐसे मिल जाते हैं जिनको बस कमियां निकालनी होती हैं, तो बस यही बोले। Hello everyone, good morning, welcome back to my new vlog. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope कि सभी लोग अच्छे होंगे। अभी हो रहे हैं सुबह के करीब साढ़े सात और हम लोग आ रखे हैं अपने खेतों पे, मम्मी और मैं। मम्मी और मेरे को क्या करना है, मम्मी और मेरे को आज खोदना है लहसुन। तो मम्मी अभी लहसुन वाले खेत में है और पापा जी गए हुए हैं मार्केट अपने काम से। तो मेरे को दो काम करने हैं, एक तो अपने बैलों को भी देखना है और साथ में मम्मी की हेल्प भी करनी है। पीछे रहा अपना पंचायत घर और पंचायत घर के पास में ही अपना खेत था। यहाँ पे इस वाले खेत पे हम लोगों ने लहसुन लगा के रखा था जो कि पूरा तैयार हो गया और मम्मी अभी इसको ही खोद रही है। तो यहाँ पे लगा रखा है लहसुन, ये देख लो, इसको खोदना है हमने। यहाँ पे भी है और इस वाले खेत पे यहाँ से लेकर वहाँ तक पूरा है। वहाँ पे धनिया था वो पूरा काट दिया, यहाँ पे बस लहसुन ही लहसुन बचा है। मम्मी ने इतना खोद दिया सुबह से, यहाँ से लेकर यहाँ तक। और ये रहा लहसुन जो मम्मी ने खोद के रखा है। तो कुछ इस तरीके से हो रखा है इस बार हमारा लहसुन, इतना बड़ा बड़ा। तो अभी क्या करना है मेरे को, ये लहसुन यहाँ पे इसको काट दूंगा दराती से, बस इस तरीके से यहाँ पे इसको काट दूंगा। फिर इसको रखूँगा मैं इस टब पे। और ये देख लो लहसुन का फूल इतना बड़ा बड़ा। इसका मम्मी क्या होगा, बीज?
हाँ, बड़े बड़े का बीज, फूल वाले का बीज होगा।
अच्छा इसका बीज होता है, अच्छा इसका बीज होगा, मतलब फूल का बीज नहीं होता है, तो फूल की जड़ में ये होता है ना, इसका बीज होता है ये, इसका बीज बनाएंगे। ये बड़े बड़े फूल वाले थे, बचा रखे थे।
बड़े लहसुन, बड़ा लहसुन है बड़ा।
अच्छा इसकी पहचान है, जिसमें फूल होते हैं ना तो बड़ा वाला लहसुन होता है। बाकी जो छोटा छोटा है इसको हम लोग यूज करेंगे अपने। बट इस बार हमें तो खाना नहीं है लहसुन और प्याज, क्योंकि दादी चली गई है, तो एक साल तक हम लोग लहसुन प्याज कुछ भी नहीं खाएंगे। बस ये हम क्या करेंगे, इसको हम लोग बेच देंगे, तो बेचने काम आ जाएगा ये। बाकी इसको हम लोग रख देंगे बीज के लिए, जिससे कि हम लोग इसको अगले साल भी लगा सके। और अपने बैल सामने चल रहे हैं इन खेतों पे, तो भी मम्मी की हेल्प करते हैं। ये रही अपनी दराती, ये इससे काटते हैं अब। अभी दिन के हो रहे हैं ग्यारह बज के पाँच मिनट और अपना काम लगभग लगभग कंप्लीट हो गया। तो मम्मी और मैंने मिलके इस खेत का पूरा लहसुन खोद दिया है। तो यहाँ पे पूरा लहसुन लगा के रखा था, पूरा खोद दिया और मम्मी और मैंने मिलके काट भी लिया है। तो इस तरीके जो कूड़ा कबाड़ था वो अलग हो गया और बाकी लहसुन पूरा साफ़ हो गया। तो इसकी हल्की हल्की जड़ें काटी यहाँ से और यहाँ से काट लिया, तो ये हो गया। ये भी कच्चा है तो इसको थोड़े दिन धूप में डालेंगे फिर ये अच्छे सूख जाएगा। तो यहाँ पे तो पूरा कबाड़ कबाड़ है, जो भी लहसुन का कबाड़ था। और मम्मी अभी बचा हुआ लहसुन काट रही है, बस इतना सा बचा हुआ है। ये बड़ा वाला लहसुन है जो बीज के काम आने वाला है।
और यहाँ से बस छोटा सा इतना बचा हुआ है, बस इसको कट्टे में भरेगी मम्मी। उसके बाद हम इसको घर लेके जाएंगे, इसको भी उसको भी। और अपने बैल यहाँ पे चल रहे हैं। मेरे को अब क्या करना है, अपने बैलों को देखना है। अब घर ले जाने का टाइम हो गया क्योंकि ग्यारह पाँच हो गया और साढ़े ग्यारह से पहले हम लोग घर चले जाएंगे। फिर दिन का बनेगा खाना। तो अभी दिन का मौसम पता है कैसा हो रखा, पूरा आसमान में बादल है। अभी हल्की सी धूप आई हुई थी बट अभी पूरे आसमान में बादल है, चारों तरफ पूरा मौसम पैक है। और आज मैं काफ़ी टाइम के बाद खेत में आके ब्लॉग कर रहा हूँ और वही मम्मी के साथ। बहुत टाइम से खेत में कुछ भी काम नहीं चल रहा था, हम लोग बस घर के ही काम पे लगे हुए थे। और कभी यहाँ जाओ कभी वहाँ जाओ, कभी कोई प्रोग्राम कभी कोई प्रोग्राम, तो ऐसे करते करते बहुत टाइम हो गया था। और आज काफ़ी टाइम के बाद खेत में आके ब्लॉग हो रहा है। अभी लहसुन हमने खोद दिया और जो हमने प्याज ला के रखा था प्याज भी हमने खोद दिया, वो भी मैं शूट नहीं कर पाया क्योंकि मैं लोहाघाट गया हुआ था एग्ज़ाम देने के लिए। तो आज मम्मी के साथ ब्लॉग कर रहा हूँ मैं। मम्मी यहाँ पे काम पे लगी हुई है। एक और नया दिन और अभी हो रहे हैं सुबह के करीब साढ़े आठ। तो हम लोग आ रखे हैं खेत पे हल लगाने के लिए। तो इस वाले खेत पे आज हमको लगाना है हल। तो यहाँ पे पापा जी हैं और होशियार भैया हैं, बड़ी वाली चाची हैं, बड़ी वाली चाचा हैं और साथ में मम्मी है। तो मम्मी यहाँ पे लगी हुई है सफाई पे। जो भी यहाँ पे कूड़ा कबाड़ होता है खेत की ऊपर साइड इसको पूरा काटेगी। और यहाँ पे पापा और होशियार भैया बैठे हुए हैं। स्कूल नहीं गए?
अरे स्कूल में सर ही नहीं है।
सर नहीं है? अच्छा, आज होशियार भैया की छुट्टी है तो होशियार भैया हमारे साथ खेत में हल लगाएंगे। और साथ में इनने बैल को भी देखना है। तो इनके बैल यहाँ पे चल रहे हैं खेतों में और यहाँ पे बड़े वाले चाचा हल लगा रहे हैं। तो अपने बैल हैं, थोड़े बुड्ढे बुड्ढे हो गए। चाचा जी मज़े आ रहे हैं हल लगाने में?
अरे कोई मत, मजे ही मजे ठहरे हमारे रोज के।
चलो बढ़िया है। तो इस वाले खेत में हम लोग हल इसलिए लगा रहे हैं कि इसके नीचे हम लोगों ने लगा के रखी है अरबी। इससे पहले इस पे थी गेहूं की फसल जो कि पूरी काट के पूरी तैयार हो गई है और इसके नीचे अरबी है। मैं भी आपको दिखाऊंगा आगे वहाँ पे दिखेगी। और यहाँ पे चाची जी क्या कर रहे हो? अच्छा डेल फोड़ रहे हो। अच्छा तो ये होते हैं डेल, इनको बोल लिया चाची, ये बड़े बड़े इनको चाची तोड़ देगी। इससे क्या होगी, अरबी हमारी अच्छे से हो जाएगी। ये है अरबी, ये हमने पहले डाल रखी थी जिस टाइम पे हमने गेहूं की फसल लगाई। तो इसको हमने निकालना है, बस इस तरीके से खेत रहेगा अब। और इस पर हम लोग पाटा नहीं लगाएंगे, इस पर बस हम लोग घास डाल देते हैं जिससे कि अरबी की फसल तैयार हो जाए। तो आज हमने यहाँ से लेकर आगे तक पूरे खेत में हल लगाना है। तो जहाँ पे भी चाचा लगा रहे हैं, ये चाचा लोगों का खेत है और आगे को हमारा खेत है। तो खेत पता है डिवाइड कैसे होता है पहाड़ों के गाँव में, तो इसको बोलते हैं ओड़ू। तो ये पत्थर का निशान होता है, इससे इधर को चाचा लोगों का खेत है और इससे इधर को हमारा खेत है। तो ओड़ू की पहचान क्या है, ये खेत के सेंटर में होता है और ये दो भाई की ज़मीन को आपस में डिवाइड करता है। तो इस वाले खेत पे भी हम लोग भी लगाएंगे। अभी मैं चाचा की हेल्प करूंगा, अभी तो फ़िलहाल मैं ब्लॉगिंग कर रहा हूं और पापा जी कर रहे हैं मम्मी की हेल्प। तो पापा भी यहाँ पे सफाई पे लगे हुए हैं। जो भी कूड़ा कबाड़ होगा उसको यहाँ पे जला देंगे।
और कुछ व्यूअर फिर कमेंट करेंगे जो बहुत ज़्यादा इन्वायरमेंट से प्यार करते हैं, वो बोलेंगे कि आग नहीं लगानी चाहिए। पर एक्चुअली होता क्या है कि अगर हम लोग आग नहीं लगाएंगे तो ये क्या होगा, ऐसे रहेगा और ये फसल को बेकार कर देगा। तो हम लोग इनको जला देते हैं और इनको नॉर्मली आग लगाने से कोई नुकसान भी नहीं होता है, तो ये हम लोग हमेशा ही करते हैं। यहाँ पे खेतों में आग लगाने से ज़्यादा कुछ भी नुकसान नहीं होता है, क्योंकि आसपास इतने सारे पेड़ हैं तो इससे कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ता है। पर अगर शहरों में आग लगाएंगे तो ज़्यादा पॉल्यूशन होता है। तो कुछ लोग लेक्चर देते हैं, क्योंकि हम लोग जो भी खेत में करते हैं मैं वो आप सबको दिखाता हूँ। कुछ लोग ऐसे मिल जाते हैं जिनको बस कमियाँ निकालनी होती हैं, तो बस यही बोलेंगे कि तुम आग नहीं लगानी चाहिए, ये नहीं करना चाहिए, ऐसा करना चाहिए, वैसा करना चाहिए। पर हम लोगों को पता है कि हमें क्या करना है, कैसे रहना है। हमें लेक्चर देते हैं उनसे ज़्यादा हमको पता है कि हमें किस तरीके से किस चीज़ को हैंडल करना है करके। इसमें कमेंट ना करें तो ज़्यादा ही बेनिफिट है। और मम्मी यहाँ पर मुस्कुरा रही है मेरी बात सुन के। मम्मी सफाई चल रही है?
हाँ,
अच्छा, सफाई में लगे हो।
कौन कहता है तेरे ऐसा कि सफाई मत करना?
अरे यार ऐसा कहते हैं जैसे तुमने ये काट दिया, काटने के बाद हम उसको जलाएंगे तो बोलेंगे कि तुमने पर्यावरण को प्रदूषित कर दिया, पूरी आग लगा दी, आग नहीं लगानी चाहिए।
उनको ये बोलो कि जब साफ करेंगे तब दोबारा घास होगा अच्छी तरह।
हाँ वही तो, अगर हम इसको जलाएंगे नहीं, अगर इस कूड़े कबाड़ को हम लोग जलाएंगे नहीं तो क्या करेंगे इसको।
हमारे घास गाय भैंस कहाँ से खाएंगे बस।
हाँ, तो जब इसको हम साफ़ करेंगे तभी तो यहाँ पे घास होगी और नेक्स्ट टाइम यहाँ पे हम लोग अपने जानवरों को घास खिला सकते हैं। तो उसी की सफाई पे मम्मी लगी हुई है। जितने भी कांटे होते हैं जो भी है सारा मम्मी काट लेती है। इस तरीके से पूरा कूड़ा कबाड़ है ये, ये सारा इकट्ठा करेंगे और जला देंगे। वहाँ पे पापा ने आग लगा भी दी है तो वहाँ पे सारा जला देंगे। और इस पर फिलहाल अभी हल लगाते हैं। और मौसम आज कैसा हो रखा पहाड़ों का, पूरी बारिश होने वाला हो रखा, पूरा मौसम पैक है, चारों तरफ आपको पूरा बंद दिख रहा होगा। और यहाँ से हल्की हल्की धूप आ रही है, बट आसमान पे बादल हैं, तो बारिश हो जाएगी तो आज हमारे लिए बेनिफिट है, हल लग जाएगा, ऊपर से बारिश हो जाए तो अच्छा हो जाएगा। अभी क्या करते हैं, अभी चाचा की हेल्प करते हैं। ये ब्लॉग नॉन स्टॉप लगातार तीन से चार मिनट का हो गया है, नॉन स्टॉप बोल दिया मैंने आज। यहाँ पे हमने प्याज लगा के रखा था, तो प्याज की फसल निकालने के बाद क्या हुआ कि खेत खाली हो गया था। तो देख लो यहाँ पे अरबी बाहर भी आ गई है इस तरीके से, यहाँ पे भी यहाँ पे भी ढेर सारी अरबी बाहर आ गई है। तो हम लोग पूरे खेत को इस तरीके से लगा देंगे तो फिर क्या होगा, सारे खेत में अरबी इसी तरीके से बाहर आ जाएगी। तो अगर हम इस पर हल नहीं लगाते तो होता क्या कि बहुत टाइम लगता अरबी को बाहर आने में। देख लो वहाँ पे खेत में पूरे गेहूं की फसल थी तो वहाँ पे अरबी बाहर नहीं आई हुई है, और यहाँ पे खेत खाली था तो यहाँ पे पूरी अरबी बाहर आ गई है। तो इसी तरीके से पूरे खेत में हल लगाएंगे। अब चाचा जी की हेल्प करते हैं। खेत में अक्सर हल लगाते टाइम क्या हो जाता है, हल निकल जाता है। तो ये देख लो पूरे हल के अलग अलग पार्ट हो गए, तो ये सारा बाहर गिर गया है। तो हम खेत पे हल लगाते, लगभग लगभग काम कंप्लीट होने वाला था, इतना ही बचा हुआ था बस, इतने में हल निकल गया। तो पापा भी इसको सही कर रहे हैं और होशियार भैया हेल्प कर रहे हैं। तो ये पूरा निकल गया था, यहाँ पे डालेंगे इसको, ये फिर से कनेक्ट हो जाएगा। और साथ में चाचा और चाची लगे हुए हैं खेत के काम पे। तो चाचा और चाची ने इस पे डाल दी है घूड़। तो ये घूड़ क्या होती है, तो जब हम अपने गाय भैंसों को घास डालते हैं तो वो पूरा घास नहीं खाती हैं, कुछ घास उसमें से बच जाती है, तो उसको हम लोग छांट लेते हैं इस तरीके से। ये पूरा अलग कर लिया, इसको पूरा इकट्ठा कर लेते हैं। और जब हम लोग अरबी लगाते हैं और इसके साथ साथ अदरक लगाते हैं तो उन सब में ये घास काम आ जाती है। तो इसको पूरा खेत में फैला देंगे, यहाँ से वहाँ तक पूरे चाचा लोगों ने फैला दिया और हम भी इसको यहाँ पे फैलाएंगे। तो इसको डालने के दो दो बेनिफिट होते हैं। एक तो ये खाद का काम करता है और इससे खरपतवार भी नहीं होती है ज़्यादा। चाची बताएंगी, चाची ये घूड़ क्यों डालते हैं, इससे क्या क्या बेनिफिट होता है घूड़ डालने का?
अरे इसमें वो क्या कहते हैं, घास नहीं उगती है ना, अरबी अरबी आएगी, इसलिए इसमें नमी रहती है, सूख जाएगा तो अरबी है।
हाँ, जो खरपतवार, हाँ हाँ हाँ, डायरेक्टली धूप का प्रभाव भी नहीं पड़ेगा इस पर, इससे भी सेफ्टी होगी।
हाँ ये ऊपर आए हैं अरबी, हमने जब हल जोता ना उससे ऊपर आए होंगे, इसको ढक देते हैं, इसमें वो घास नहीं उगेगी, इसलिए हम वो ये गुड़ाई करने से बच जाएंगे।
हाँ हाँ, अच्छा अच्छा,
वो भी लगेगी, क्या कहते हैं इससे, खाद अरबी में सड़ जाएगा ना बरसात में।
क्या लगती है, खाद भी लगेगी। हाँ हाँ, सही बात, क्योंकि इस पे गोबर की मात्रा होती है तो एक खाद का काम भी करता है। जैसा कि आपको चाची ने बताया, इसके दो तीन बेनिफिट हैं। सबसे ज़्यादा बेनिफिट तो ये है कि इससे घास नहीं उगेगी, जो छोटी छोटी खरपतवार होती है वो नहीं उगेगी, आराम से अरबी अरबी बाहर आती है और डायरेक्टली धूप का प्रभाव भी नहीं पड़ेगा, क्योंकि अगर डायरेक्टली धूप पड़ेगी तो अरबी की छोटी छोटी कलियाँ निकलेंगी, वो वरना सूख जाएंगी, तो उससे बचाव हो जाता है इसका। और बहुत सारे बेनिफिट हैं जितने चाची ने आपको बताया, धूप से बचाता है, खाद देता है और साथ में खरपतवार से इसकी सेफ्टी होती है, ये सारा काम होता है, इसीलिए हम लोग इसको डालते हैं। बस यहाँ पे अभी हल लगा रहे हैं पापा और होशियार भैया, तो अभी तक मैंने लगा इतना सा बचा हुआ बस। और यहाँ पे जो भी कूड़ा कबाड़ था पापा और मम्मी ने मिलके यहाँ पे जला दिया। यहाँ पे भी आग लगा रखी है, वहाँ पे भी सारा जल गया, ये भी पूरा साफ़ हो गया। और जो हम इसके ऊपर घूल डालने वाले हैं वो यहाँ पर है खेत में, यहाँ पे इकट्ठा करके रखी है मम्मी ने, और एक यहाँ पर, तो इसको अभी यहाँ पे डालेंगे पूरे खेत पे। अगला काम हमारा यही होने वाला है। खेत से घर आने के बाद अभी चल रही है अपनी चाय, तो अभी चाय पी लेते हैं। और सामने है मम्मी और पापा, यहाँ पे मम्मी और पापा चाय पी रहे हैं और अपनी चाय है गुड़ वाली, तो अभी चाय पी लेते हैं। इसके बाद मेरे को क्या करना है, थोड़ी देर मैं बैलों को देखूंगा, बैल अपने आप चरते हैं और मम्मी और पापा खेत में डालेंगे घूड़। तो फिलहाल तो चाय पी लेते हैं, उसके बाद फिर अपने अपने काम में सभी लग जाएंगे। तो अभी इस ब्लॉग को इतना ही रखते हैं। I hope कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, नीचे लाल कलर का बटन होगा उसको दबा देना और अपने दोस्तों के साथ परिवार के साथ शेयर कर लो। और इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो फॉलो कर लेना, आईडी Pahadi Prakash Goswami करके है, वहाँ आप हमसे बातें कर सकते हो। तो हम आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, नेक्स्ट ब्लॉग पे। तब तक के लिए आप लोग हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। टेक केयर, बाय बाय, जय देवभूमि, जय उत्तराखंड।